हेलो गाइस, नमस्कार, प्रणाम। एक बार फिर से आप लोग सभी का हम अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म EduFiber पे वेलकम करते हैं, स्वागत करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि झारखंड में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती निकल चुकी है और इसकी तैयारी बेहतरीन तरीके से करना है। तो मैं लेकर आ चुका हूं आपके लिए झारखंड पुलिस कांस्टेबल भर्ती का प्रैक्टिस सेट नंबर वन, जिसमें हम लोग सबसे पहले टोटल हंड्रेड क्वेश्चन करेंगे, जिसमें आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है देखिए, इस प्रश्न पत्र में कुल कितने क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। ठीक है, टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। और इन हंड्रेड क्वेश्चन को हम लोग एकदम प्यार से करने वाले हैं। और ये जो कुल होंगे वो टोटल तीन सौ नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा, तीन सौ नंबर होगा। इसमें दो भाग हैं, प्रथम भाग में आपका हिंदी रहेगा, दूसरे भाग में सामान्य ज्ञान रहेगा और तीसरे भाग में जो आपका है वो संख्यात्मक योग्यता से क्वेश्चन रिलेटेड होंगे। तो चलिए न लेट करेंगे न वेट करें, जल्दी जल्दी से ये प्रैक्टिस सेट हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आ गया पहला। जो पहला क्वेश्चन है वो भाषा से है। देखिए भाग वन में क्या है, भाषा से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन दिख रहा है, नौ बजने को दस मिनट है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। नौ बजने में, नौ बजनों को दस मिनट है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। तो देखिए आप, हम लोग हमेशा बोलते हैं नौ बजने में दस मिनट बाकी है, तो यहाँ पर को नहीं होना चाहिए, ये जो को वर्ड है ना वो नहीं होना चाहिए, यहाँ पर में होना चाहिए। क्या होना चाहिए, में होना चाहिए। तो आंसर क्या होगा, नौ बजने में दस मिनट है ना जी, नौ बजने में दस मिनट है, यानी राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो कितने लोग ऑप्शन नंबर सी कमेंट कर रहे हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि कितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन में आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है कपीस। कपीस और कपीस का अर्थ क्या है। अब ये देखिए हर्षिकार कपीस है और ये है दीर्घिकार कपीस। तो हर्षिकार का मतलब क्या होता है, और ये जो कपीस वर्ड आप देख रहे हैं ना, कपीस लिखा हुआ क और इधर से पी और इधर से स, ये कपीस, इसका मतलब क्या होता है। और एक कपीस लिखा हुआ ऐसे, इसका मतलब क्या होता है, इन दोनों का मीनिंग क्या है। तो इस कपीस का मतलब, ये जो कपीस है ना, इसका मतलब होता है मट महिला। क्या होता है, मट महिला। और ये जो कपीस है ना, इसका मतलब होता है बंदर। तो राइट आंसर हो जाएगा मट महिला और बंदर, यानी option number C will be the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, पेड़ों पर मैना बैठी है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या है। जल्दी से कमेंट करके बताइए, पेड़ों पर मैना बैठी है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या है। पहला ऑप्शन है पेड़ पर मैना बैठी है, दूसरा ऑप्शन है पेड़ों पर मैना बैठे हैं, तीसरा ऑप्शन है आपका पेड़ों पर मैनो मैनो बैठी है, चौथा ऑप्शन है पेड़ों पर मैना बैठी है। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो राइट आंसर इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा पेड़ों, पेड़ पर मैना बैठी है। राइट आंसर हो जाएगा option number C will be, option number A will be the right answer. ठीक है, तो तीन का हो जाएगा आपका ए नंबर। चौथा, चौथा नंबर क्वेश्चन है, चौथा नंबर क्वेश्चन है कि देश निकला का समासिक विग्रह क्या होगा? देश का निकला, देश से, देश में निकला, देश में निकाला, देश से निकाला। भाई देश निकला यानी कि देश से निकाला होगा। राइट आंसर होगा चार का डी। क्या हो जाएगा जी? चार का डी, देश से निकाला हो जाएगा। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है कि राष्ट्रभाषा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राष्ट्रभाषा केवल राज्य का प्रतिनिधित्व करती है, राष्ट्रभाषा संपूर्ण मानव का प्रतिनिधित्व करती है, राष्ट्रभाषा संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है, राष्ट्रभाषा संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व नहीं करती है। तो जी राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रभाषा संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर छह लेंगे। क्वेश्चन नंबर छह में बोला गया है कि सर्प का पर्यायवाची शब्द बताओ। सर्प का पर्यायवाची शब्द बताइए। तो सर्प का पर्यायवाची शब्द पहला ऑप्शन है भुजंग, दूसरा है करी, तीसरा है वारन, चौथा है नग। तो सर्प का पर्यायवाची शब्द होता है भुजंग। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सर्प का पर्यायवाची शब्द और भी होते हैं, जैसे सांप हो गया है ना, आही हो गया, विषधर हो गया, व्याल हो गया, उरंग हो गया, नाग हो गया, ये सब सर्प का क्या है, पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर सात में लिखा हुआ है कि आईना को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है शीशा, आए नहीं, शीशा, दर्पण, आया नहीं, या हे भगवान। तो आईना को हम लोग खड़ी बोलती बोली में शीशा या दर्पण बोलते हैं। राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सात का, सात का बी हो जाएगा। आठ में आइए, आठ में बोला गया है कि औचट, औचट को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? औचट को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? आठ का राइट आंसर क्या होगा? तो भाई पहला ऑप्शन है आवश्यक, दूसरा है आवश्यकता से कम, आवश्यकता से बहुत कम, चौथा ऑप्शन है यानी कि डी ऑप्शन है आवश्यकता से ज्यादा। तो औचट का मतलब होता है आवश्यकता से ज्यादा। राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D. Question number नौ, क्वेश्चन नंबर नौ में क्या बोला गया है कि वे देर में सो कर उठा, वो वे देर में सो कर उठा है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा, है ना। तो भाई इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए।
बताओ, हम लोग कभी ऐसे बोलते हैं कि वे देर में सोकर उठा? नहीं, हम लोग बोलते हैं वे देर से सोकर उठा। बोलते हैं कि नहीं? हम लोग क्या बोलते हैं? वे देर से। तो यहाँ पर में के जगह क्या होना चाहिए? से होना चाहिए। वे देर से सोकर उठा। तो राइट आंसर हो जाएगा वे देर से सोकर उठा, है ना? उठता है लिखा हुआ है, वे देर से, वह देर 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 से सोता है, वह देर से सोकर उठता है, है ना? वह देर से सोकर उठा। तो भाई यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, वे देर से सोकर उठता है, वे देर से सोकर उठता है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, बच्चे बूढ़े किस शब्द युग्म के अंतर्गत आते हैं? पहला ऑप्शन है सार्थक निरर्थक युग्म के अंतर्गत, बी में लिखा है विलोम युग्म, सी में लिखा है पर्याय युग्म और चौथे में लिखा हुआ है निरर्थक निरर्थक युग्म। जल्दी से कमेंट करके आप लोग भी बताइए, है ना, जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो भाई इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विलोम युग्म के अंतर्गत आते हैं। बच्चे बूढ़े क्या है? विलोम युग्म है, बच्चा बूढ़ा एक दूसरे का क्या है? उल्टा। अगला है कि कर का अर्थ क्या है? कर का अर्थ क्या है? कल किरण टैक्स, हाथ रात्रि टैक्स, हाथ किरण व्यवसाय, हाथ किरण टैक्स। क्या होगा कर का? तो भाई कर का जो अर्थ होता है वो क्या होता है, जल्दी से बताइए। तो कर का अर्थ होता है कल, है ना, हिरन टैक्स क्या होता है, जल्दी से कमेंट करो। नो लेट नो बैट, लगा दो आग पानी में और बना दो हिंदी को तूफानी में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हाथ, किरण और टैक्स। कर का मतलब होता है हाथ, है ना, किरण, टैक्स, ये अनेकार्थी शब्द हैं। क्या है? अनेकार्थिक शब्द। क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर बारह में क्या बोल रहा है, देखिए लिखा गया है कि आदि का अर्थ है, आदि का मतलब क्या होता है? प्रथम, आखिरी, आपको प्रथम, ये दूसरा, आखिरी, प्रथम और इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट बताइए आदि का अर्थ क्या होता है? तो आदि का अर्थ होता है प्रथम। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह में है आदि अंत किस युग्म शब्द के अंतर्गत आते हैं? भाई सार्थक निरर्थक युग्म, विलोम युग्म या पर्याय युग्म या फिर निरर्थक युग्म, किससे आता है? तो अभी हमने पढ़ा है कि आदि का मतलब क्या होता है? प्रथम। तो ये प्रथम हो गया और ये अंत हो गया, तो क्या हो जाएगा? विलोम युग्म के अंतर्गत आता है। राइट आंसर क्या हो जाएंगे? बी। राजभाषा उस भाषा को कहते हैं जिस भाषा के द्वारा क्या, क्वेश्चन नंबर चौदह, जल्दी से बताइए क्या इसका राइट आंसर होगा। राजभाषा उस भाषा को कहते हैं जिस भाषा के द्वारा किसी, पहला ऑप्शन है किसी राज्य के प्रशासनिक कार्यों को संपन्न किया जाता है, है ना भाई। चौदह का ऑप्शन में ये है, पंद्रह चौदह का ऑप्शन बी, किसी देश की, है ना, किसी देश के विद्यालयों के प्रशासनिक कार्यों को संपन्न किया जाता है। सी में लिखा हुआ है किसी देश में व्यापारिक व्यापार किया जाता है। डी में है किसी दे, किसी देश की जनता द्वारा अपना विचार विनिमय किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किसी राज्य के प्रशासनिक कार्यों को किया जाता है, जिस भाषा में किया जाता है उसे राजभाषा के नाम से हम लोग जानते हैं। क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग पंद्रह। पंद्रह में बोला गया कि चार समासों सॉरी चार मासों का समूह का समस्त पद क्या कहलाता है? चार मासों का समस्त पद क्या कहलाता है बताइए? चार मासों का समूह का समस्त पद क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है चौमास। ये क्या कहलाता है? चौमास कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चार पैरों वाला, चार पैरों वाले को इनमें से क्या कहा जाता है? चौराहा, चौर पैर, चरवाहा, चतुष्पद क्या कहते हैं जी? सोलह का जल्दी से आंसर बताइए। तो भाई इसे हम लोग बोलते हैं चार पैर वाले को चतुष्पद बोलते हैं। राइट आंसर सी हो जाएगा सोलह का। क्वेश्चन नंबर सत्रह, चिर, चिरन, चिरंतन, चिरंतन का विलोम शब्द है। पहला ऑप्शन है कि भाई अंत होगा, दूसरा आदि होगा, तीसरा निरंतर होगा, चौथा होगा नस्वर। तो चिरंतन का विलोम शब्द क्या होता है? तो भाई चिरंतन का विलोम शब्द क्या है, जल्दी से कमेंट करिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा डी, चिरंतन का होता है नस्वर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, वाक्य का नाम बताओ, वाक्य का नाम बताओ। रमेश ने बताया कि वह घर जा रहा। देखिए यहाँ पर एक वर्ड लग गया जिसका नाम क्या है, की। ये की एक वर्ड है, है ना। बताइए इसमें से कौन सा वाक्य होगा? रमेश ने बताया कि वह घर जा रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भाई जल्दी से बताओ ये कौन सा वाक्य है, है ना। तो ये एक मिश्रित वाक्य है। ये कौन सी वाक्य है? मिश्रित वाक्य है, क्योंकि जिस शब्द, जिस वाक्य में की लग गया तो समझना वो मिश्रित वाक्य है। नेक्स्ट, इस वाक्य को सरल वाक्य में हमको बदलना है। इस वाक्य को सरल वाक्य में बदलिए। तुम बाहर गए और वह रोने लगा। तो बताइए तो क्या होगा? तुम बाहर गए और वह रोने लगा को हमको सरल वाक्य में बोलना है, यानी आम बोलचाल की भाषा में बोलना है, तो कैसे बोलेंगे? पहला ऑप्शन है जो ही तुम बाहर गए वैसे ही वह वैसे ही वह रोने लगा। दूसरा है जैसे ही तुम बाहर गए वैसे ही वह रोने लगा। सी ऑप्शन है तुम्हारे जा, बाहर जाते ही वह रोने लगा, तुम्हारे जाते ही वह रोने लगा। तो भाई हम लोग इसको क्या बोलते हैं बताइए? भाई इसका जो शुद्ध रूप होगा, तुम्हारे बाहर जाते ही वह रोने लगा, तुम्हारे बाहर जाते ही वह रोने लगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। हम लोग बोलते हैं ना कि भाई तुम्हारे बाहर जाते ही वह क्या होना लगा, रोने लगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे बीस।
क्वेश्चन नंबर बीस में बोला गया है कि इस वाक्य का संयुक्त वाक्य में बदलिए। कठोर बनकर भी सहृदय बनो, कठोर बनकर भी सहृदय बनो का हम लोग को बताना है कि संयुक्त रूपांतरण वाक्य क्या होगा। तो भाई इसका मतलब ये होगा कि कठोर बनो परंतु सहृदय बनो, कठोर बनो परंतु सहृदय बनो। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। हाथी का पर्यायवाची शब्द बताना हम लोग को इक्कीस में। हाथी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है जी? तो हाथी का पर्यायवाची शब्द होता है मतंग, ऑप्शन नंबर सी। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि डेली हिंदी का प्रैक्टिस सेट, सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट, मैथ का प्रैक्टिस सेट अगर हम लोग लगाएं तो हमारे चैनल पे डेली जुड़ जाइए। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो। और झारखंड पुलिस कांस्टेबल की जो भर्ती है इसका हम लोग है ना जितने भी प्रैक्टिस सेट मार्केट में आए हैं सबको करने वाले हैं एक एक करके, एक एक करके जितने भी प्रैक्टिस सेट मार्केट में आए हैं, जितने भी तरह की किताबें निकल के आई है, सब किताबों को हम लोग प्रैक्टिस सेट के माध्यम से कर लेंगे, ताकि झारखंड पुलिस का एग्जाम देने जाएं तो एक भी क्वेश्चन हमारा छूटना ना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे बाईस। तो हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर वन कर रहे हैं। बाईस में बोला गया है कि इनमें से कौन सा शब्द ओड़ा प्रत्यय से बना है। ओड़ा, इनमें से कौन सा शब्द ओड़ा प्रत्यय से बना है? पहला हसोड़ा, हसो हंसोड़ा, हंसोड़ और एक हसोड़ा। कौन होगा बताइए तो, जल्दी से बताइए, कमेंट करके बताइए। तो भाई हसोड़ा जो है, हसोड़ा यानी कि राइट आंसर जो हो जाएगा इसका वो होगा आपका डी नंबर। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? डी, हसोड़ा है ना, हसोड़ा जो है ये बनेगा ओड़ा प्रत्यय से। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर तेईस है, इनमें से कौन सा शब्द गार प्रत्यय से बना है? गार, जल्दी से बताइए कौन सा होगा। पहला है मदगार, दूसरा में है मददगार, तीसरा में है कमगार, चौथा में है कामगार। जल्दी से बताइए कि गार प्रत्यय से कौन सा बना है। तो गार प्रत्यय से बना है मददगार, यानी राइट आंसर जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर चौबीस, ठोस का विलोम शब्द क्या है? सघन, तरल, घन, निर्धन। जल्दी से बताइए कमेंट करके, ठोस का विलोम शब्द क्या होता है जी? तो ठोस का विलोम शब्द होता है तरल। राइट आंसर हो जाएगा B number. Next question number पच्चीस, बोली किसकी इकाई है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है, अंचल की सबसे छोटी इकाई है, राज्य की सबसे छोटी इकाई है या देश की छोटी इकाई है? पच्चीस, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। तो ये जो है वो भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ठीक है, बोली किसकी इकाई होती है? भाषा की सबसे छोटी इकाई। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, वाक भेद के आधार पर वाक का नाम बताइए। मैंने उससे बहुत समझाया परंतु वह नहीं समझी। देखिए यहां पर परंतु एक वर्ड लग गया है ना, क्या लग गया एक जी? परंतु एक वर्ड लग गया, तो ये कौन सा वाक होगा बताइए तो? तो ये एक संयुक्त वाक्य है। ये कौन सा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है।
कौन सा वाक्य होगा? संयुक्त वाक्य होगा, याद रखिएगा। जिसमें परंतु लग गया, की लग गया, ये सब क्या है? संयुक्त वाक्य है। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है सत्ताईस, नीचे दिए गए वाक्य के लिए सटीक मुहावरा बताइए। बहुत अधिक परिश्रम करने वाला, बहुत अधिक परिश्रम करने वाले को क्या बोलते हैं हम लोग? बताइए जल्दी से कमेंट करके। बहुत अधिक परिश्रम करने वाले को क्या बोलते हैं भाई? कोल्हू का बैल के नाम से जाना जाता है। वो किसके नाम से जानता है? कोल्हू का बैल कहते हैं उसे। बहुत अधिक परिश्रम वाले को हम लोग क्या बोलते हैं? कोल्हू का बैल बन गए हो। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, नीचे दिए गए वाक्य के लिए सही मुहावरा बताइए। राम उससे जब पुस्तक मांगने लगा तो वह क्या करने लगा? आनाकानी करने लगा। आनाकानी यानी कि टाल मटोल करने लगा। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number उनतीस, नीचे दिए गए वाक्य के लिए सही मुहावरा बताइए। कुर्सी की होड़ ने सरकार को जनता की जनता की ठोकरों में गिरा दिया, पैरों में गिरा दिया, आंखों में गिरा दिया या आंखों में बिठा लिया। क्या करेगा भाई? सरकार की होड़ ने, कुर्सी की होड़ ने सरकार की जनता को क्या कर लिया? जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो भाई आंखों में गिरा दिया, आंखों में गिरा दिया। क्वेश्चन नंबर तीस, नीचे दिए गए वाक्य के लिए सही मुहावरा बताइए। युवकों को डॉट डॉट होने पर ही विवाह करना चाहिए। तो भाई अपने पैर पर दौड़ने योग्य होना चाहिए, अपने पैर पर पसारने योग्य, अपने पैर पर खड़े होना चाहिए। अब मियाँ बेटू क्या हो जाएगा? अपने पैरों पर खड़े होना चाहिए। तो राइट आंसर हो जाएगा तीस का का ऑप्शन नंबर सी। आप लोग भी जानते हो तो कमेंट करके बताओ आंसर कि क्या आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर लेंगे थर्टी वन, नीचे दिए गए मुहावरे का सही अर्थ बताइए। दाग लगना स्पष्ट होगा, कलंक लगना, बहुत रुलाना या हर संभव कष्ट देना। क्या होगा जी थर्टी वन का? दाग लगना का मतलब होता है कलंक लगना। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number है थर्टी टू, नीचे दिए गए शब्दों का अर्थ बताइए। अमूल, ये देखिए एक है ये अमूल और एक है ये अमूल, इसका अर्थ बताना है। इसका अर्थ हमें क्या करना है? बताना है, है ना। इसका क्या करना है? अर्थ बताना है। तो जो पहला वाला अमूल है जिसमें अमूल ऐसे लिखा हुआ है, कैसे लिखा हुआ है? ऐसे, है ना, अमूल ऐसे लिखा हुआ है। और एक में लिखा हुआ है अमूल्य, ठीक है ना। तो जो ये अमूल्य है इसका मतलब होता है कीमत, और इसका मतलब होता है क्या? अमूल्य मतलब कि जड़ रहित, जड़ रहित और कीमती। तो जड़ रहित, जकड़ रहित लिखा हुआ है, जड़ रहित और कीमती कहाँ लिखा हुआ है जी? देखिए जरा सा, जड़ रहित और अमूल्य, जड़ रहित और क्या हो जाएगा? कीमती।
ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। नीचे दिए गए शब्दों का अर्थ बताइए। असाध्य और असाधु, इसका अर्थ बताना है हम लोग को। असाध्य का मतलब क्या होता है? कठिन। असाध्य का मतलब होता है कठिन। कठिन यहाँ नहीं दिया, ये गलत हो गया। कठिन यहाँ है, कठिन यहाँ है, कठिन यहाँ है। और असाधु का मतलब क्या होता है जी? तो असाधु का मतलब होता है दृष्ट व्यक्ति, जिसको दिखाई दे रहा होगा, दृष्ट, ये है दुष्ट, है ना, दुष्ट दुष्ट दुष्ट, दुष्ट व्यक्ति, यानी कि कठिन और दुष्ट, ये तो दुष्ट है, है ना, कठिन और दुष्ट, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर दुष्ट गलत लिखा हुआ है। अबली और आविल का अर्थ क्या होता है? अबली, तो देखिए जो ये अबली है ना, इसका जो अर्थ होता है वो होता है पंक्ति। क्या होता है? पंक्ति। पंक्ति यहाँ नहीं है, पंक्ति यहाँ नहीं है, आंसर हो जाएगा पंक्ति यहाँ दिख रहा है, पंक्ति यहाँ दिख, या तो सी और डी में से कोई एक अर्थ होगा। अच्छा, इसी प्रकार से जो आविल है इसका अर्थ क्या होता है? तो भाई इसी प्रकार जो इसका अर्थ होता है, इसका होता है गंदा। आविल का मतलब होता है गंदा, यानी पंक्ति और गंदा। राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। पंचतंत्र में कौन सा समास है? तो पंचतंत्र में हमारा जो समास है वो क्या है भाई, जल्दी से कमेंट कर दो आप लोग भी। तो वह है द्विगु समास, option number C. Option number C जो है वो राइट आंसर है। ठीक है ना। तो इस तरह का अगर प्रैक्टिस सेट करना चाहते हो तो भाई आप लोग भी जल्दी जल्दी से चैनल को एक क्या करो, दोस्तों के बीच शेयर कर दो। अब देखिए 36 से 40 एक गद्यांश दिया हुआ है, इसको पहले मन से पढ़ना है। क्या लिखा हुआ आइए पढ़ते हैं। जल का जीवन से बहुत महत्वपूर्ण संबंध है। हमारे जीवन, हमारे शरीर में तीन भाग है, पानी का, उसी प्रकार धरती का तीन भाग जल का है। जल के कारण हरियाली और हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। परंतु आजकल लोग इंडस्ट्रीज तथा रिहायशी भवनों के निर्माण पर नाम पर एवं गलत निर्णयों के कारण हरियाली का विनाश कर रहे हैं तथा जल का धरती से गलत दोहन किया जा रहा है। कहते हैं जल ही जीवन है और बिना पानी सब सुन, यानी जल के बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। जल के बिना सारी पृथ्वी का पर्यावरण प्रदूषित हो जाएगा तथा पृथ्वी रहने लायक नहीं रहेगी। इस कारणवश पृथ्वी मानव विहीन हो जाएगी। तो नीचे पहला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर, दिए गए गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो क्या होगा? जल का महत्व, है ना जी, जल का महत्व, जाल का महत्व, जल का क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो इस छत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। इसका राइट आंसर होगा जल का महत्व के बारे में ये गद्यांश लिखा गया है। धरती पर कितना भाग पानी है भाई? तो हम लोग समझ गए हैं कि तीन भाग पानी है। सैंतीस का भी सी हो जाएगा जी।
क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, हरियाली किसके कारण होती है जी? तो हरियाली जल के कारण होती है, पौधों के कारण होती है, तालाबों के कारण होता है, नलियों के कारण होता है। तो हरियाली जो होता है वो आपके जल के कारण होता है, क्योंकि अगर जल नहीं रहेगा तो पेड़ पौधे सूखे मर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हरियाली के विनाश का कारण क्या है? इंडस्ट्रीज, रिहायशी भवनों के नाम पर जल धरती का नाम पर जल का धरती से गलत दोहन और गलत निर्णय का हरियाली का विनाश हो रहा है। जी हाँ, है ना, इंडस्ट्रीज रिहायशी भवनों के नाम पर जल का धरती से गलत दोहन एवं गलत निर्णयों के कारण जल का विनाश हो रहा है। अच्छा, अगला क्या है कि इंडस्ट्रीज हरियाली भवनों के नाम पर, रिहायशी भवनों के नाम पर पेड़ पौधे का धरती से गलत दोहन एवं गलत निर्णयों के कारण हरियाली का विनाश हो रहा है। तो भाई यहाँ पर जो हो जाएगा राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए इसका, है ना। आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चालीस लेंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस बोला कि हमें ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है? तो भाई हमें हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है, हमें जल से ऑक्सीजन प्राप्त होती है, हमें प्रदूषण कम करने के लिए ऑक्सीजन प्राप्त, हमें फूलों से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। कहाँ से प्राप्त होती है जी? तो हमें प्राप्त होती है हरियाली से। ऑप्शन नंबर जो है वो ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, द्रव्यवाचक संज्ञा क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा क्या है? तो जैसे बताइए द्रव्यवाचक संज्ञा क्या है? तो भाई द्रव्यवाचक संज्ञा हम लोग जानते हैं कि जिस संज्ञा शब्दों से किसी द्रव्य या पदार्थ का बोध होता है, है ना, जिसे हम लोग माप या तौल सकते हैं, है ना, जिसे गिन नहीं सकते हैं, उसे क्या कहते हैं हम लोग? द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? गुण, धर्म, गुण, दोष, आकार, अवस्था, व्यापार पहला है ऑप्शन में। ठोस, तरल पदार्थ, धातु, अधातु, है ना। तो इकतालीस का जो राइट आंसर होगा वो सी हो जाएगा। ये सब क्या है? तो ये सब पदार्थ है जिसे हम लोग नाप और तौल सकते हैं। सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन नंबर बयालीस में है। सर्वनाम का कुल कितने भेद होते हैं जी? तो सर्वनाम जो होता है वो संज्ञा के नाम, संज्ञा के स्थान पर होते हैं और इसके जो टोटल भेद हैं वो कितने भेद होते हैं? छह होते हैं। क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग आपको फोर्टी थ्री, वह स्वतः ही जान जाएगा में वह सर्वनाम है। कौन सा सर्वनाम है बताइए? वह स्वतः ही जान जाएगा, वह कौन सा समास है? तो ये जो है वो पुरुषवाचक सर्वनाम है। राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए। प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण क्या है? प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण क्या है? तो भाई इसका राइट आंसर क्या है? जैसे पहले ऑप्शन पढ़ते हैं। विशाल और विकास जयपुर जा रहे हैं, मोहन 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 सोहन से पत्र लिखवाता है, माँ ने बच्चे को दूध पिलाया, वह आराम से सो रहा है। इसमें प्रेरणार्थक क्रिया का जो शब्द है वो है मोहन सोहन से पत्र लिखवाता है। क्या होगा? मोहन सोहन से पत्र लिखवाता है, ये प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, राधिका विनय पूर्वक बोलती है, वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? राधिका जो है वो विनय पूर्वक बोलती है, इस वाक्य में पूछा गया है कि कौन से क्रिया है, तो इसमें जो है वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। कौन सा वाचक क्रिया विशेषण होगा? रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा।
है ना, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, वचन से तात्पर्य क्या है? वचन से क्या तात्पर्य है हमसे ये पूछा गया है। जी हाँ, तो वचन से संबंध संख्या का बोध कराने वाले शब्द है। वचन जो होता है वो संख्या का बोध कराने वाला क्या होता है? शब्द होता है। राइट आंसर यही हो जाएगा। 47, परसर्ग ओब्लिक विभक्ति का अभिप्राय क्या है? परसर्ग ओब्लिक विभक्ति का अभिप्राय क्या है जी? जल्दी से कमेंट करके बताओ, है ना। तो पहला ऑप्शन है सामान्य भूतकाल दो क्रियाएं दोनों स्वतंत्र होते हैं, भूतकाल दो क्रियाएं पहली और दूसरी निर्भर होता है, नहीं सॉरी सॉरी ये क्वेश्चन नंबर 47 है ना। उपसर्ग होगा, कारक चिन्ह होगा, है ना, उपसर्ग होगा, कारक चिन्ह होगा, है ना। उसके बाद लिखा हुआ है आपको प्रत्यय होगा, वाक्य के अंग होगा। क्या होगा जल्दी से कमेंट करो, है ना। तो ये जो होगा वो हमारे बी हो जाएंगे, यानी कि कारक चिन्ह हो गए। प्रसर्ग या विभक्ति क्या है भाई? कारक चिन्ह है। क्वेश्चन नंबर 48, हेतु हेतु मद भूतकाल क्या है? हेतु हेतु मद जो भूतकाल है इसमें क्या है बोला गया है? तो पहला ऑप्शन है सामान्य भूतकाल है, है ना। नेक्स्ट है भूतकाल दो क्रियाएं, यही है, दो क्रियाएं पहली दूसरी पर निर्भर है। संदिग्ध भूतकाल दो क्रियाएं दूसरी पहली पर निर्भर है। आसान भूतकाल स्वतंत्र होते हैं। तो जल्दी से बताओ कमेंट करके क्या होगा। तो ये होगा भूतकाल दो क्रियाएं हैं, पहली दूसरी पर क्या होती है? पहली दूसरी पर निर्भर करती है। अविकारी अव्यय क्या होते हैं? अव्ययी जो अव्यय हो शब्द क्या है जी? क्वेश्चन नंबर 49 है भाई, जिस शब्द के रूप लिंग वचन काल कारक आदि के कारण कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता है उसे हम लोग अविकारी शब्द कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं? अविकारी शब्द, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Last question ले चलते हैं। मत्स्य एक, मत्स्य है एक तद्भव भाव, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशी शब्द या तत्सम शब्द, क्या है जी? तो ये एक है तत्सम शब्द, ऑप्शन नंबर डी। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि हिंदी का जो प्रैक्टिस सेट नंबर वन मैंने करवा दिया पचास क्वेश्चन का, क्या आप लोग इसी तरीका से सारे का, चाहे सामान्य ज्ञान का हो, चाहे वो आपको सामान्य है ना हिंदी का हो, सारे का मैं बेहतरीन तरीका से आप लोग को डेली प्रैक्टिस सेट करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भी शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइव जुड़ पाए और इसी तरीका से मैं आपको डेली प्रैक्टिस सेट करवा दूंगा, ठीक है ना, ताकि आप लोग का जो झारखंड पुलिस है वो एकदम बढ़िया से निकल जाए। Thank you guys, bye bye.